नवस्कार, घरेली उप्चार में आपका स्वागत है, साथियों इस जीमन में धन कियो सकता है, इस संसार में ऐसा कोई व्यक्ति नो हो, जिसे धन नहीं चाहिए, धन के लिए दुनिया दोडती है, चाहें व्यक्ति अमीर हो, गरीब हो, अंधा हो, लंगला हो, रूपिया पैसा सब के लिए अनिवार्ज है, अगर पैसा नहीं है, तो आप कोई कार्यकर नहीं सकते, तो यह जीवन धन संपती का है, गरीबी तो उसे ही कहते हैं, जिन ब्यक्तियों के पास रूपिय पैसे नहीं हैं, जिन के वजह से वो गरीब कहलाते हैं, भिखारी कहलाते हैं, रोडपती कहलाते हैं, तो मित्रों आपने कहीं कहीं देखे होंगें थमलेल में, धन प्राप्ती विडियो में, कि रोडपती भी कुड़ोर्पती बन जाता है, तो ऐसी टोड़का तो हमारे पास नहीं है, कि रोडपती बने कुड़ोर्पती, कहने के लिए, लिखने के लिए, कोई लिख दे, कह दे, लेकिन साथियों, टोड़का का अर्थ यह होता है, कि आपके जीवन में, धन संपती संबंधित कोई परसानिया आ रही है, या आ गया है, तो टोड़का परियोग कर देने से रास्ता किलीर हो जाता है, जो बधाएं हैं, वो किनारे हो जाती, तो धीरे-धीरे पैसा आना चालू हो जाते हैं, चाहे वो टोड़का किसी भी परकार का केम नहीं हो, इसे ही टोड़का कहते हैं, ऐसा टोड़का कोई नहीं कि जो रातो रात आपको बना दे माला माल तो मित्रों आज हम इस विडियो में अगर आपके हाथ रूपिय पैसे नहीं आते हों आप अपने घर में रूपिय पैसे इकाठा नहीं कर पाते हों अगर आप चाहते हैं नहीं हमारे हाथों तेजी से पैसे आएं और वह पैसे कुछ घर में इकाठा हों तो मित्रों यह बेलकूल सार सहज और आसान परियोग है इस उपाय से आप अपने भाग्य को पिस्मत को बदल सकते हैं तेजी से आगे बढ़ सकते हैं तो मित्रों आप इसे ध्यान से सुनें इस परियोग से अचानक धन भी प्राप्ति होती है और घर में तेजी से पैसे आते हैं तो साथियों आप इसे ध्यान पुरुवक सुनें अगर आप से धन नहीं जुट पा रहा हो तो अपने तिजोरी या कैस बक्स या जहां भी आप अपना रूपया पैसा रखते हैं उसके नीचे लाल रंग का रैस्मी बस्तर को बिशाक कर उपर से रूपया पैसा रखें फीर देखें इसका कमाल आपके घर में तेजी से धन इकठा होगा और आपके हाथों पैसे भी आएंगे तो मित्रों आचानक धन प्राप्त करना चाहते हैं तो सुमवार के दिन सुबह के समय समसान भूमी में मने सीव मंदिर में सीव लिंग पर दूध और सहद मिलाकर उस समसान भूमी सीव लिंग पर चाहाँ है तो आपको आचानक धन की प्राप्ती होगी यहाँ चूक उपाय है और अपने तीजोरी या कैस बक्स या जहां आप रूपिया पैसा रखते हैं वहाँ पर कूछ गूजा कहिए घुक्ची कहिए रती कहिए उसके कुछ दाने वहाँ रख दें चाहें वह लाल काली हो या काली हो कोई भी कुछ दाने रखने इससे आपके घर में जोरदार रूपिय पैसे आएंगे धन की प्राप्ती होगी तो मित्रों यह छोटे छोटे उपाय आपको बना सकता है खुसाहाल तो मित्रों छोटा नहीं समझना चाहिए छोटा बड़े कारिगर होते हैं तो यह हम कुछ उपाय आपको जो दिया हूँ बेहद परभावसाली है अगर आप इन सब परियोगों को कर देते हैं तो आपके हाथों आपके घर में जोरदार धन आएंगे और जो धन बड़ा का मार्ग आपका बढ़ा हुआ था जिसके कारण से आपके घर में धन नहीं आते थे और नहीं कठे हो पाते थे तो इस उपाय से यह रास्ता किलियर हो जाता है तो टोटका परियोग उपाय का अर्ष यही होता है कि आने वाली बधायें, चाहें वो धन संपती का हो या किसी भी परकार की हो, उपाय कर देने से यह मार्ग और रस्ता से बधायें हट जाते हैं, मार्ग साफ हो जाता है तो धीरे धीरे आमदनी बढ़ने लगती है, और आज कल लोग यहां सोचते हैं कि आज किया तो कल से क्यो नहीं हमारा भंडार भर रहा है, ऐसा कोई टोटका नहीं है, इसमें समय लगता है मित्रों, कोई कार्य बनाने में समय लगता है, बिगाड़ने में नहीं, तो इसका इंतजार करिए, पर्तिक्छा करिए, आत्म विश्वास से करिए, धीरे धीरे आगे जरूर वह हमें दीजिए इजाज़ात.